नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और हम लेकर आए हैं राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 अभ्यास पेपर सेट, जिसमें से आज करेंगे 27वें पेपर के पूरे 50 क्वेश्चन, जिसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित एवं रीजनिंग सहित पूरे 50 प्रश्न दिए गए हैं। और यदि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में तैयारी अच्छी है तो इन 50 में से कम से कम 40 के जवाब आपको पहले से ही करने होंगे। और अंत में कमेंट बॉक्स में ये कमेंट करके ज़रूर बताएं कि 50 में से आप कितने सही कर पाए। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। आज का जीके का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने के लिए भारतीय राजा का नाम बताइए। ठीक है, पुर्तगाली यात्री 1498 में कब आया था? पहला पुर्तगाली यात्री 1498 में, जिसे भारत की खोज का श्रेय दिया जाता है। ठीक है, 1498 में कालीकट बंदरगाह केरल पर पहुंचा था। उस समय भारत में बीजापुर के राजा, कहाँ के राजा? बीजापुर के राजा जमोरिन उसके स्वागत हेतु गए थे। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। कौन से राजा गए थे? जमोरिन उसके स्वागत हेतु गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1971 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? J Manekshaw, J N Chaudhari, P P Kumar Mangalam या टी एन रैना। तो कौन थे 1971 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल थे मानेकशॉ। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और मानेकशॉ भारत के प्रथम फील्ड मार्शल भी थे। बीएसएफ का पूरा नाम क्या है? सीमा सुरक्षा बल, सीमा सहयोग बल, सीमा संतुलन बल या इनमें से कोई नहीं। तो बीएसएफ का पूरा नाम क्या होता है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स अर्थात सीमा सुरक्षा बल। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। बालाकोट स्थान किस देश में स्थित है? श्रीलंका, पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश। तो बालाकोट स्थान वर्तमान में किस देश में स्थित है? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, पाकिस्तान में स्थित है। लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? M A Ayyangar, G V Mavalankar, Hukam Singh या संजीवा रेड्डी। तो कौन थे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, जी वी मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्न में से किसको भेजा? राजा जसवंत सिंह, राजा मान सिंह, राजा भगवान दास या राजा जय सिंह। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, राजा जय सिंह, जिन्हें मिर्जा राजा की उपाधि दी गई है और जिन्हें किस नाम से जाना जाता था? मिर्जा राजा जय सिंह के नाम से जाना जाता था। और ये आमेर जयपुर के शासक थे राजा जय सिंह। और जय सिंह के माध्यम से ही 1665 में कब हुई थी? 1665 में औरंगजेब और छत्रपति शिवाजी के मध्य पुरंदर की संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रची गई है? पाली, संस्कृत, अरेमेइक या प्राकृत। तो आरंभिक बौद्ध साहित्य है जो कि पाली भाषा में रचा गया है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। भारत में लड़की तथा लड़के की क्रमशः शादी की न्यूनतम आयु क्या होगी? तो लड़की की आयु कितनी होती है? लड़की की आयु 18 निर्धारित की गई है और लड़के की 21 निर्धारित की गई है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, 18 और 21 वर्ष है।
क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? दिल्ली, लद्दाख, लक्षद्वीप, दमन और दीव। तो कौन सा अभी वर्तमान में सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा? लद्दाख होगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। संसार में सबसे पहले महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? भारत, श्रीलंका, इजराइल या पाकिस्तान? तो सबसे पर, पहले प्रधानमंत्री थी कौन? तो सबसे प्रथम प्रधानमंत्री थी विश्व की श्रीमती श्रीमाओ भंडार नायके। और ये भंडार नायके किस देश की थी? ये श्रीलंका की थी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। और यदि बात करें प्रथम राष्ट्रपति की तो विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति अर्जेंटीना की थी, जिसका नाम था इसाबेल पेरो। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? दिल्ली, भोपाल, देहरादून या लखनऊ? तो वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? देहरादून में स्थित है। और देहरादून किस राज्य में स्थित है? तो देहरादून आपके उत्तराखंड की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? जमशेदपुर व पेरम्बूर, कपूरथला तथा पेरम्बूर, हैदराबाद तथा पेरम्बूर या वाराणसी तथा पेरम्बूर। तो रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, कपूर तथा सॉरी कपूरथला तथा पेरम्बूर में रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी वाजपेयी या राजीव गांधी? तो जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे और लाल बहादुर शास्त्री भारत के एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री थे जिनकी मृत्यु पाक सॉरी विदेश में हुई थी। और कहाँ पर हुई थी? उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी। बजरंग पूनिया किस खेल से संबंधित है? कुश्ती, निशानेबाजी, मुक्केबाजी या फुटबॉल? तो किस खेल से संबंधित है Bajrang Punia? Option number A right होगा, कुश्ती से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन और जीके का अंतिम क्वेश्चन है, आई आईएसआई एजेंसी किस देश से जुड़ी हुई है? पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश या श्रीलंका? तो आईएसआई एजेंसी किस देश की है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, पाकिस्तान से संबंधित है। तो दोस्तों ये थे जीके के पंद्रह क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे साइंस के पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विज्ञान का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि किसी स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु की स्थिति ऊर्जा सर्वाधिक कहाँ होगी? सभी जगह समान, शुरुआत में सबसे ज़्यादा, जमीन पर सबसे ज़्यादा या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यह पूछा है कि स्थिति ऊर्जा है जो कि सर्वाधिक कहाँ पर होगी? तो यह शुरुआत में सर्वाधिक होगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में किस धातु की क्रिया करके हाइड्रोजन बनाई जा सकती है? सोडियम, चांदी, सोना या तांबा? तो जल के साथ सोडियम की अभिक्रिया करवाने पर कौन सी धातु बनाई जा सकती है? हाइड्रोजन बनाई जा सॉरी कौन सी गैस बनाई जाती है? हाइड्रोजन गैस बनाई जा सकती है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। विद्युत घंटी में कौन सा चुंबक इस्तेमाल किया जाता है? अश्वनाल चुंबक, छड़ चुंबक, विद्युत चुंबक या अस्थायी चुंबक? तो विद्युत घंटी में हमेशा अस्थायी चुंबक इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। सूर्य ग्रहण कब होता है? वर्ष में एक बार, जब चंद्रमा अपनी पूरी अवस्था में हो, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे, या जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाए। तो किस स्थिति में सूर्य ग्रहण होता है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के मध्य आ जाता है तो कौन सा ग्रहण होता है? सूर्य ग्रहण होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट होगा।
निम्न में से कौन सा उपकरण इंजन को ठंडा करता है? रेडिएटर, बैटरी, गियर बॉक्स या ओडोमीटर। तो कौन सा उपकरण है जो कि इंजन को ठंडा करने का कार्य करता है? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, रेडिएटर होता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीत ऋतु में हम किस मौसम में, मौसम किस प्रकार होने पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? ठीक है, किस प्रकार का मौसम होने पर हम ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? साफ मौसम, मेघाच्छन्न मौसम, आर्द्र मौसम या अनार्द्र मौसम। तो किस मौसम में सर्वाधिक ठंड महसूस करते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, साफ मौसम में हम शीत ऋतु में सर्वाधिक ठंड महसूस करते हैं। मरीचिका होने का मुख्य कारण क्या? मरीचिका या जिसे हम प्रकाशीय दृष्टि भ्रम भी कहते हैं, किस कारण होता है ये? प्रकाश का विक्षेपण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, प्रकाश का अपवर्तन या प्रकाश का विखराव। तो किस कारण होगा? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, प्रकाश के अपवर्तन के कारण मरीचिका या प्रकाशीय दृष्टि भ्रम होता है। सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? गैलीलियो, जेएल बेयर्ड, कोपरनिकस या केपलर। तो किसने की थी सौर प्रणाली की खोज? ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, कोपरनिकस ने सौर प्रणाली की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नतोदर शीशे से बना हुआ प्रतिबिंब हमेशा किस प्रकार का होता है? वास्तविक और उल्टा, अप्रतिबिंबित और सीधा, वास्तविक और सीधा या अप्रतिबिंबित और उल्टा। तो किस प्रकार का होता है उन्नतोदर शीशे से बना हुआ प्रतिबिंब हमेशा? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, अप्रतिबिंबित और सीधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैल्शियम कार्बोनेट गर्म करने पर क्या उत्पन्न करता है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या क्लोरीन। तो कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करने पर क्या उत्पन्न होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। आवर्त सारणी में रासायनिक तत्वों को उनकी परमाणु भार की बढ़ती हुई संख्या में किसने व्यवस्थित किया था? मेंडलीफ, मोस्ले, न्यूलैंड्स या प्रोस्ट। तो किसने व्यवस्थित किया था? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में रासायनिक तत्वों को उनके परमाणु भार की बढ़ती हुई संख्या में व्यवस्थित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ईंधन के रूप में उपयोग होता है? तो ईंधन के रूप में कौन उपयोग होता है? ईंधन के रूप में उपयोग होता है ब्यूटेन। और ब्यूटेन का सूत्र क्या होता है? सी फोर एच टेन होता है। क्या होता है? सी फोर एच टेन। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं धातु की अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलेगी? ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को यदि धातु से अभिक्रिया करवाती है तो हम कौन सी गैस उत्पन्न होगी? हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होगी। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है डॉक्टर की हेडलैम्प, खेज प्रकाश, कार की हेडलाइट या ड्राइवर सीट के बगल में। तो उत्तल दर्पण का प्रयोग कहाँ किया जाता है? ड्राइवर सीट के बगल में पीछे का दृश्य देखने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन और साइंस का अंतिम क्वेश्चन है कि सोडियम का रासायनिक संकेत क्या होता है? N A, H G, A U या सी एल। तो सोडियम का रासायनिक संकेत क्या होगा? एन ए होगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। तो दोस्तों ये थे साइंस के पूरे पंद्रह क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे मैथ के पंद्रह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। गणित का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है कि यदि एक अर्धवर्ताकार कोण मापक का व्यास चौदह सेमी है तो इसका परिमाप क्या होगा? तो कोण मापक किस प्रकार होता है? इस प्रकार अर्धवर्ताकार होता है और इसका व्यास दिया गया चौदह सेमी, तो इसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी? त्रिज्या हो जाएगी सात सेमी। और अर्धवर्त का परिमाप या अर्धवर्त की परिधि का सूत्र क्या होता है? पाई आर प्लस के टू आर, ठीक है, यही होता है, क्योंकि हमारे पास यह क्या हो जाएगी? अर्धवर्त की परिधि, और यहाँ पर यह दो व्यास, एक व्यास या दो त्रिज्याएं और जुड़ जाएगी, तो कितना हो जाएगी? पाई आर प्लस के टू आर. तो पाई आर कितने हो जाएगी? पाई का मान बाईस बट्टे सात और आर का मान कितना आया हमारे पास? सात, प्लस क्या आ जाएगा? टू आर यानी दो इंटू सात, सात से सात कैंसिल, बाईस हो जाएंगे और सात दूने कितने हो जाएंगे? चौदह, बाईस और चौदह कितने होते हैं? छत्तीस होते हैं। तो अर्धवर्ताकार कोण मापक का परिमाप क्या होगा? छत्तीस सेमी होगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। यदि कोई वस्तु साठ रुपये में खरीदी जाए और अस्सी रुपये में बेच दी जाए तो कितने प्रतिशत लाभ या हानि होगा? तो हमारे पास यह साठ रुपये क्रय मूल्य और यह अस्सी रुपये विक्रय मूल्य, तो लाभ कितने का हुआ? सीधी सी बात है, बीस प्रति बीस रुपये का लाभ हो रहा है। प्रतिशत ज्ञात करना तो हम क्या करते हैं? लाभ बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना? साठ है, इंटू क्या करते हैं हम? सौ करते हैं, ठीक है। जीरो से जीरो काट देंगे, दो से एक बार और दो से तीन बार, तीन का भाग सौ में कितनी बार जाएगा? तैंतीस पॉइंट तैंतीस बार, ठीक है। तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा? तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत का लाभ होगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस किस दर से कोई राशि साधारण ब्याज द्वारा बीस वर्ष में दोगुनी हो जाएगी? तो राशि दोगुनी होती है, चार गुना होती है, आठ गुना होती है। इसके लिए हम क्या, कौन सा सूत्र यूज करते हैं? इसके लिए हम एक सूत्र यूज करते हैं, कौन सा वो? यह सूत्र हो जाएगा एन माइनस एक बट्टे आर इंटू हम क्या करते हैं? इंटू करते हैं हम सौ, ठीक है। तो एन कौन सी होती है? जितने गुणा दिया गया, आर होती है उसकी दर, और ये सूत्र होता है आपका समय का। किसका सूत्र होता है? समय का। परंतु हमारे पास एन दिया गया है कि दो गुनी होती है, माइनस एक, आर नहीं दी गई है, दर पूछा गया है, इंटू कितना दिया गया, इंटू करना हमें सौ और बराबर समय दिया गया हमारे पास कितना? बीस दिया गया। तो दो में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा? एक। तो सौ बटे आर बराबर बीस, तो ये आर इस और क्या है, भाग में पक्षांतरण करेंगे बीस के गुणा में हो जाएगा, तो बीस आर बराबर कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा। तो आर बराबर कितना हो जाएगा? बीस से सौ कितनी बार कटेगा? पाँच बार। तो पाँच प्रतिशत दर से यह क्या हो जाएगी? बीस वर्षों में दोगुनी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। एक व्यापारी ने दो रेडियो नौ सौ साठ रुपये में खरीदे, उसने एक रेडियो पंद्रह प्रतिशत हानि पर व दूसरा उन्नीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिए। यदि दोनों रेडियो समान मूल्य पर बेचे गए हो तो प्रत्येक का क्रय मूल्य ज्ञात करना। तो देखिए ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे कि एक रेडियो है जो कि पंद्रह प्रतिशत हानि पर, यानी क्रय मूल्य कितना होता है उसका सौ प्रतिशत होता है, तो विक्रय मूल्य कितना हो गया इसका पंद्रह प्रतिशत हानि पर, यानी पिचासी रुपये में बेच रहा। और दूसरा बोल रहा है कि उन्नीस प्रतिशत लाभ पर, यानी क्रय मूल्य सौ रुपये है तो इसका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य हो जाएगा एक सौ उन्नीस, ठीक है। तो यह बराबर है, यह दोनों बराबर है, तो उनके क्रय मूल्य अलग अलग है, सीधी सी बात है। तो इनका योग कितना होगा? इनका योग होगा पिचासी और एक सौ उन्नीस हो जाएगा दो सौ तीन। तो दो सौ तीन अब हमें क्या करना, नौ सौ साठ इंटू एक संख्या निकालनी है, दोनों में से एक निकालेंगे दूसरी अपनी आप आ जाएगी, या तो एक सौ उन्नीस से गुणा करवाना या पिचासी से गुणा करवाना, ठीक है। नौ सौ साठ इंटू पिचासी बट्टे इन इनको आपस में जोड़कर गुणा भाग देना या फिर उन एक सौ उन्नीस से जोड़कर भाग देना। वही है कि जब पहले पच्चीस प्रतिशत था, बाद में तीस प्रतिशत हो जाएगा, तो ऊपर हम करते थे सौ इंटू पच्चीस, नीचे करते थे सौ प्लस पच्चीस, इस प्रकार करते हैं। तो हम क्या करेंगे अब इन्हें, सॉरी पिचासी और उन्नीस कितने होते हैं, एक सौ चार होते हैं। अब इन्हें काट कर सरल कर लो, किस प्रकार करेंगे, हमारे पास कितना मान आया था, नौ सौ साठ इंटू कितना आया, इंटू पिचासी बट्टे दो सौ चार, काट कर सरल कर लो। चार से ये कितनी बार कटेगा, चार से ये दो चार, दो सौ चालीस बार, और ये चार से पाँच चौके बीस और एक इक्यावन बार कटेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन्हें तीन से काट सकते हैं, तीन से ये कितनी बार कट रहा, अस्सी बार कट रहा, आठ तीन चौबीस, और यह कटेगा सत्रह बार, सत्रह तीन इक्यावन होते हैं। सत्रह से पिचासी कितनी बार कटेंगे, पाँच बार, ठीक है। अस्सी को पाँच से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, एक, एक का क्रय मूल्य आ जाएगा चार सौ, तो दूसरे का कितना आएगा, नौ सौ साठ में से चार सौ को घटाएंगे तो कितना आएगा, पाँच सौ साठ, ठीक है। एक का चार सौ और दूसरे का पाँच सौ साठ, ठीक है। चार सौ और पाँच सौ साठ जिस ऑप्शन में दिया गया ऑप्शन राइट होगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। और यहाँ पर ऑप्शन देखकर भी पता लगा सकते हैं कि, कि क्योंकि पाँच सौ साठ और चार सौ केवल इन्हीं का योग है जो कि नौ सौ साठ हो रहा, बाकी में से किसी का योग नौ सौ साठ नहीं हो रहा। छः सौ और दो सौ आठ सौ होता है, छः सौ और तीन सौ नौ सौ होता है, पाँच सौ और चार सौ नौ सौ होता है। परंतु हमारे पास ऊपर स्पष्ट लिखा गया है कि दो का क्रय मूल्य कितना है, नौ सौ साठ है, तो यही एक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार सौ तीस किसका बीस प्रतिशत है, ठीक है। चार सौ तीस नहीं दिया गया, यहाँ पर मिस प्रिंटिंग है, केवल चार सौ ही दिया गया आपकी किताब में, ठीक है। चार सौ किसका बीस प्रतिशत है, चार सौ क्या दिया गया, बीस प्रतिशत दिया गया, और हमें ज्ञात कर, क्या करना, सौ प्रतिशत ज्ञात करना, तो गुणा सौ से गुणा करवाना, दो से जीरो से जीरो, दो से चालीस कितनी बार कटेगा, बीस बार, और बीस को दो सौ से गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो हज़ार, तो दो हज़ार का बीस प्रतिशत होता है चार सौ, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। दो अंकों की संख्या के अंकों का गुणनफल पंद्रह है, यदि हम उस संख्या में अठारह जोड़ दे तो प्राप्त की गई नई संख्या वह संख्या होगी जिसमें अंकों की अदला बदली हुई है, तो उस संख्या का पता लगाए। देखिए ऐसी स्थिति में ये क्वेश्चन बहुत बड़ा चला जाएगा जब हम एक को अक्ष मानेंगे फिर दूसरी वाली को अलग मानेंगे, परंतु हम यहाँ पर सबसे आसान तरीका क्या देखते हैं, सबसे आसान तरीका होता है कि उन संख्या के उस क्वेश्चन के ऑप्शनों को देखना, ऑप्शनों को देखना। और यहाँ पर क्या लिखा गया है कि दो संख्या के अंकों का गुणनफल पंद्रह है, तो उसके ऑप्शनों को गुणा करवा कर देख लो। जैसे पैंतीस है तो अंकों का गुणनफल कितना होगा, तीन और पाँच का गुणनफल होता है पंद्रह, तो एक तो हमारे पास यही संख्या आ रही है। आगे देखते हैं पाँच को एक से गुणा करेंगे पाँच आएगा, पाँच को एक से पाँच, दो को एक से दो, तो इनमें से यही संख्या राइट होगी। अब देख लेते हैं हम कि ये राइट होगी या नहीं होगी। तो यह क्या बोल रहे हैं कि अंकों का गुणनफल पंद्रह, ये सही है बिल्कुल, तीन और पाँच का गुणनफल पंद्रह होता है। उस संख्या में अठारह जोड़ दे, पैंतीस और अठारह कितने होते हैं, तिरपन होते हैं, तो नई संख्या क्या हो जाती है, अंकों की अदला बदली, पहले तीन पाँच है पाँच तीन हो गया, तो यह भी राइट है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही राइट होगा कि वो संख्या कौन सी होगी, पैंतीस होगी। यह सबसे आसान तरीका है और कुछ ही सेकंडों में इस तरीके से हम हल कर सकते हैं।
बाकी जो ट्रिक अपनाएंगे वह लंबा समय अधिक बर्बाद करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक जैकेट पर बीस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ होता है, यदि छूट तेरह प्रतिशत हो तो लाभ कितना होगा? देखिए हमेशा क्रय मूल्य कितना होता है, सौ प्रतिशत होता है, तो लाभ कितना हुआ अट्ठाईस प्रतिशत, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस। ठीक है, एक सौ अट्ठाईस कितना दिया गया, एक सौ अट्ठाईस दिया गया अंकित मूल्य का अस्सी प्रतिशत, क्योंकि यहाँ पर बीस प्रतिशत छूट भी तो है, बीस प्रतिशत छूट देंगे तो कितना हो जाएगा, सौ में से बीस घटाएंगे अस्सी, तो ये हो जाएगा अंकित मूल्य का अस्सी प्रतिशत। तो हमें ज्ञात क्या करना है, हमें ज्ञात करना है कि उसका सत्तासी प्रतिशत, क्योंकि तेरह प्रतिशत की छूट दे रहा तो कितना हो जाएगा सत्तासी प्रतिशत। अब इन्हें काट कर सरल कर लो। ठीक है, चार से ये कितनी बार कटेगा, बत्तीस बार कट रहा, चार से ये बीस बार, फिर से चार से कट रहा है ये आठ बार, और ये कितनी बार कट रहा है ये पाँच बार। ठीक है, सत्तासी को आठ से गुणा करेंगे, आठ सत्ते छप्पन, आठ अट्ठे चौंसठ और पाँच उनहत्तर। ठीक है, छः सौ छियानवे में भाग देना, पाँच का कितनी बार जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह और नौ पंजे पैंतालीस, एक सौ उनचालीस पॉइंट दो, एक सौ उनचालीस पॉइंट दो कितना विक्रय मूल्य, जबकि क्रय मूल्य कितना होता है हमेशा सौ होता है, तो लाभ कितना हो जाएगा उनचालीस पॉइंट दो प्रतिशत। ठीक है, कितना लाभ हो रहा है उनचालीस पॉइंट दो प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि चार ए ए क्यूब प्लस के एक बराबर पाँच सौ है तो ए का मान ज्ञात की। चार ए क्यूब प्लस के एक बराबर पाँच सौ एक है, यह एक इस और प्लस का पक्षांतरण करेंगे क्या हो जाएगा माइनस का, तो चार ए क्यूब बराबर कितना आ जाएगा, पाँच सौ में से एक घटाएंगे तो पाँच सौ, पाँच सौ एक में से एक घटाएंगे तो पाँच सौ बच जाएगा। यहाँ पर यह चार गुणा में पक्षांतरण करेंगे तो भाग में, तो एक क्यूब बराबर कितना हो जाएगा, पाँच सौ में चार का भाग देंगे तो आएगा एक सौ पच्चीस। यहाँ पर क्यूब है, ये हटाने के लिए हम इसका क्या करेंगे घनमूल निकालेंगे, और एक सौ पच्चीस का घनमूल कितना होता है हमेशा पाँच होता है, पाँच का घन एक सौ पच्चीस होता है, तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स प्लस के छप्पन के गुणनखंड होंगे। ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस के पंद्रह एक्स प्लस के छप्पन, तो वही नियम होगा कि पंद्रह के टुकड़े करना, जिन्हें जोड़े या घटाए तो क्या आना चाहिए, पंद्रह आना चाहिए, गुणा या भाग करे तो क्या आना चाहिए, छप्पन आना चाहिए। तो एक्स स्क्वायर प्लस के हम इसे लिख सकते हैं सात एक्स प्लस के आठ एक्स। ठीक है, हो सकता है सात और आठ पंद्रह होते हैं और आठ और सत्ते कितने होते हैं छप्पन होते हैं, प्लस के छप्पन। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या कॉमन आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर है और इसमें एक्स है, तो एक्स कॉमन आ जाएगा। और ये कितने आ जाएगा, एक्स स्क्वायर से एक्स के कितनी बार कटेगा, एक्स बार, और एक्स से एक्स कैंसिल, सात बचे, एक्स प्लस सात। और बाहर क्या आ रहा है, प्लस के आठ कॉमन आ रहा है, क्योंकि आठ का भाग इसमें भी जाता है और छप्पन में भी जाता है, तो कितना बच जाएगा, आठ से आठ कैंसिल, एक्स प्लस सात आ जाएगा। तो कोष्टक के अंदर कितना एक्स प्लस सात और कोष्टक के बाहर कितना एक्स प्लस आठ, तो एक्स प्लस सात और एक्स प्लस आठ, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पर।
एक चतुर्भुज ए बी सी डी जिसमें ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी है, ए सी बराबर बी डी, यानी ये बोल रहा है कि ये सभी भुजाएं भी बराबर है और ये दो विकर्ण दिए गए ये भी बराबर है। तो जिस चतुर्भुज के सभी भुजाएं बराबर होती है, सभी विकर्ण बराबर होता है, तो वो कौन सा होता है? वर्ग होता है। वर्ग की चारों भुजाएं समान होती है, दोनों विकर्ण समान होती है। तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन पिचहत्तर प्लस साइन पंद्रह का मान क्या होगा। देखिए ये साइन पिचहत्तर है और साइन पंद्रह को हम क्या लिख सकते हैं, साइन पंद्रह को लिख सकते हैं हम, साइन पंद्रह को हम कोस पिचहत्तर भी लिख सकते हैं। किस प्रकार? क्योंकि हमारे पास एक सूत्र होता है साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर कोस थीटा, तो साइन नब्बे माइनस पंद्रह बराबर कितना आ जाएगा? कोस पिचहत्तर। तो साइन पिचहत्तर प्लस कोस पिचहत्तर, sine theta plus cos theta का मान कितना होगा? एक होता है। तो यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में नहीं दिया गया तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, इनमें से कोई नहीं। यदि साइन थीटा बराबर कोस थीटा है तो कोण का मान क्या होगा? तो ऐसी स्थिति में दोनों कोण कब बराबर होते हैं? जब दोनों का योग नब्बे डिग्री होता है। तो पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस और पैंतालीस कितनी होती है? नब्बे डिग्री होती है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। वैसे भी साइन पैंतालीस का मान कितना होता है? एक बटे रूट दो, और कॉस पैंतालीस का भी कितना होता है? एक बटे रूट दो होते हैं। अर्धवृत्त में बना कोण कितने डिग्री का होता है? एक वृत्त के केंद्र के चारों ओर कितने डिग्री का कोण बनता है? तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है, जबकि अर्धवृत्त में कितना बनता है? यहाँ पर एक सरल रेखा पर एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। एक थैली में एक रुपये पचास पैसे तथा दस पैसे के सिक्के है, तीन अनुपात चार अनुपात दस के अनुपात में, यदि इनका कुल मूल्य एक सौ दो रुपये है तो दस पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करनी। तो देखिए एक रुपये का सिक्का तो ये कितने पैसे हो जाएंगे? एक रुपये में सौ पैसे हो जाएंगे, ठीक है। और पचास पैसे में कितने, पचास पैसे के सिक्के हैं तो पचास पैसे के सिक्के कितने हो जाएंगे? यहाँ पर हमारे पास है एक रुपये पचास पैसे तथा दस पैसे के सिक्के है, ठीक है। तो एक रुपये में कितने हो जाएंगे? इन सभी को हम क्या करेंगे, ये हो जाएंगे तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में दिया गया। तो तीन को एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा? तीन। नया अनुपात ज्ञात करना, ठीक है। चार को पचास पैसे यानी पचास पैसे का मतलब क्या हो जाएगा? पॉइंट पाँच रुपये, ठीक है। पॉइंट पाँच से चार को पॉइंट पाँच से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? पॉइंट पाँच से गुणा करेंगे दो आ जाएगा, ठीक है। अनुपात दस को पॉइंट एक यानी दस पैसे के सिक्के है तो कितने रुपए हो जाएंगे? जीरो पॉइंट एक रुपये होगा। तो दस को पॉइंट एक से गुणा करेंगे तो एक आ जाएगा। तो ये आ गया नया अनुपात, बराबर रुपए कितने दिए गए? एक सौ दो रुपये। अब यह पूछ रहा है कि दस पैसे के कितने सिक्के हैं, तो पहले हम रुपए ज्ञात कर लेते हैं फिर सिक्के ज्ञात कर लेंगे। तो रुपए कितने हो जाएंगे? दस का अनुपात कितना? एक है, तो कुल अनुपात तीन दो पाँच और एक कितना हो जाए? छः बट्टे एक बट्टे छः इंटू कितना हो जाएगा? एक सौ दो हो जाएगा। तो कितने रुपए हो जाएंगे इसके? इसके रुपए हो जाएंगे सत्रह, सत्रह छक्के एक सौ दो। तो सत्रह रुपये में कितने पैसे हो जाएंगे? दस, कितने सिक्के हो जाएंगे? दस पैसे के एक रुपये में दस पैसे के दस सिक्के होते हैं, सत्रह रुपये में कितने हो जाएंगे? एक सौ सत्तर सिक्के हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। कितने आएंगे? एक सौ सत्तर सिक्के होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईस पॉइंट पाँच मीटर लंबी, तैंतीस मीटर चौड़ी तथा दस मीटर ऊंची दीवार बनाने के लिए बाईस सेमी तथा पंद्रह सेमी चौड़ी तथा नौ सेमी ऊंची कितनी ईंटें लगेगी, जबकि दीवार के कुल आयतन का दस प्रतिशत भाग सीमेंट तथा रेत के मिश्रण से बना हुआ है। तो हमें क्या करना है, इसके आयतन में ईंट के आयतन का भाग देना है, तो हमारे पास कुल ईंटों की संख्या आ जाएगी, ठीक है। तो आयतन का सूत्र क्या होता है, ये घनाभाकार और घनाभ का आयतन क्या होता है, घनाभ का आयतन होता है लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई, तो कितनी हो जाएगी बाईस पॉइंट पाँच। अब ये मीटर में दी गई है और ईंटें सेंटीमीटर में है, तो इससे भी हम क्या करेंगे, सेंटीमीटर में बदल लेंगे। तो बाईस पॉइंट पाँच को किस प्रकार बदलेंगे, बाईस सौ पचास, ठीक है। तैंतीस का क्या कितना सेंटीमीटर हो जाएगा, तैंतीस सौ हो जाएगा। फिर कितना दिया गया, दस का कितना हो जाएगा, दस का हो जाएगा हज़ार। अब यह बोल रहा है कि इसका 10% पहले से ईंट तथा मिट्टी के मिश्रण से है, तो इसका कितना प्रतिशत शेष रहेगा, नब्बे प्रतिशत शेष रहेगा। तो इंटू नब्बे बट्टे सौ करेंगे हम, और बट्टे क्या करेंगे, बाईस इंटू ईंट का आयतन, बाईस इंटू पंद्रह इंटू नौ, जीरो से जीरो कैंसिल, एक मिनट, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, इस जीरो से ये जीरो। अब देखिए यहाँ पर दस प्रतिशत में क्या होंगे, हम सभी में से एक एक जीरो हटा देंगे, ठीक है। गुणा करके संपूर्ण में से हटाएंगे तो इस प्रकार हटा सकते हैं। नौ से नौ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर तैंतीस है, ग्यारह से तीन सौ तीस, ग्यारह से ये कितनी बार कटेगा, ग्यारह से ये कटेगा आपका तीन सौ बार, ठीक है। ग्यारह तीन तैंतीस, और बाईस कितनी बार कटेगा, बाईस कटेगा दो बार। फिर से ये कितनी बार कटेगा, दो से ये कटेगा पंद्रह बार, ठीक है। और पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, तो कितना हो जाएगा बाईस सौ पचास इंटू सॉरी दो सौ पच्चीस इंटू सौ बच रहा हमारे पास। तो दो सौ पच्चीस इंटू सौ का मान कितना हो जाएगा, बाईस हज़ार पाँच सौ। तो कुल ईंटों की संख्या कितनी हो जाएगी, बाईस हज़ार पाँच सौ ईंटों की आवश्यकता होगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पर। तो दोस्तों ये थे आज के मैथ के पूरे पंद्रह क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे रीजनिंग के five most important question. Reasoning का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया कि संबंधित शब्द चुनना, मैगजीन संपादक तो नाटक के लिए। देखिए मैगजीन कौन छापता है, संपादक लिखता है, तो नाटक कौन करता है, नाटक करता है अभिनेता। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार आठ सोलह बत्तीस आगे एक। देखिए यहाँ पर चार का दुगुना दिया गया आठ, आठ का दुगुना सोलह, सोलह का दुगुना बत्तीस, तो बत्तीस का दुगुना कितना आएगा चौंसठ, और चौंसठ का दुगुना कितना होता है एक सौ अट्ठाईस, तो यहाँ पर चौंसठ राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीना पूर्व में पैंतालीस किलोमीटर गाड़ी चलाती है, ठीक है। ये टीना इस ओर पैंतालीस किलोमीटर गाड़ी चलाती है, फिर वो क्या करती है अपने दाएं मुड़ती है, यानी इस ओर मुड़ती है और पैंसठ किलोमीटर गाड़ी चलाती है। फिर वो क्या करती है अपने बाएं मुड़ती है, यानी इस ओर मुड़ती है और तैंतीस किलोमीटर चलाती है। अब इसका मुंह किस ओर है, इस दिशा में, ये दिशा कौन सी होती है, पूर्व दिशा होती है, तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पर।
माया ने कहा कि मेरी माता रंजीत के भाई की बहन है। माया क्या बोल रही है कि मेरी माता रंजीत के भाई या रंजीत एक ही बात है, ठीक है, उसकी बहन यानी मेरी माता रंजीत की बहन है, तो रंजीत क्या हो जाएगा, मेरा मामा हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। रंजीत का माया से क्या संबंध होगा, मामा होगा। एक कूट भाषा में D E L I B E R A T I O N को N O I T A R E B I L E D लिखा जाता है। तो इसी संख्या में, इसी भाषा में आगे एक संख्या शब्द पूछा गया। तो यहाँ पर देखिए यह शब्द है और इसका ये उल्टा लिखा गया, इस ओर से लिखा N O I T A R, जिस प्रकार N O I T A R E B, ठीक है। इस प्रकार हम इसका भी क्या करेंगे, उल्टा करेंगे। इसका उल्टा क्या हो जाएगा, Y T I M R I, Y T I M R I F N I, ये ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के 27 नंबर पेपर के पूरे 50 क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे 28 पेपर के पूरे 50 क्वेश्चन और ये सीरीज पूरे 50 पेपर सेट तक चलती रहेगी। तो रोजाना वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।